अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back to my channel Zindagi Zeenat ki। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक और दाल। तो ये Daal palak बहुत ही इजी रेसिपी के साथ बन जाता है और बहुत मज़ेदार होता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। तो इस दाल को बनाने के लिए मैंने पालक को कट कर लिया था, वॉश कर लिया और स्ट्रेनर में डाल दिया। दाल ले लेंगे। आ, हम दो तरीके की दाल के बनाएंगे, एक मसूर की दाल और एक मूंग की दाल। आप सिंगल दाल का भी बना सकते हैं, सिर्फ मूंग की या सिर्फ मसूर की, और चाहे तो दोनों को मिक्स करके भी बना सकते हैं। तो मैंने दोनों को मिक्स करके बनाया था। हाफ़ कप मैंने मसूर की दाल लिया था और हाफ़ कप मैंने मूंग की दाल लिया था। और दाल आप जिस वक्त आपको प्रेशर कुकर में डालना है ना, प्रेशर लगाना है, उसी वक्त वॉश करें। अगर वॉश करके 10-15 मिनट भी अगर आप छोड़ देते हैं तो वो गलने में प्रॉब्लम होता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, हो सकता है पानी पानी की वजह से या प्रेशर कुकर की वजह से चेंजेस हो, बट ऐसा मेरे साथ होता है। तो इसलिए दाल इंस्टेंट वॉश करिए और तुरंत उसे प्रेशर लगा दीजिए। तो हाफ़ कप मसूर की दाल, हाफ़ मूंग की दाल को ले लिया है, धो दिया है, कुकर में डाल दिया है, पानी ऐड कर दिया है और कटे हुए जो पालक हमने धो के रखे थे ना, उसे भी हम लोग ऐड कर देंगे। तो ये रहा पालक। पालक आप अंदाज़ पर डालिए, मैंने इतना कट किया था बट मैंने पूरे पालक को नहीं ऐड किया। दाल ज़्यादा पालक कम वाला है, आप चाहें तो दाल और पालक इक्विवेलेंट डाल सकते हैं या कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने तीन मुट्ठी पालक डाला था और salt ऐड करके पानी लगा दिया और प्रेशर, पानी बिल्कुल लेवल में और प्रेशर दो तीन। उसके बाद यहाँ पे ले लिया है दो प्याज, दो टमाटर, हरी मिर्च, धनिया पत्ती, अदरक। प्याज को मैंने फाइन स्लाइस में कट कर दिया है, टमाटर को फाइन चॉप किया है, धनिया पत्ती को भी चॉप किया है, हरी लाल मिर्च को कट कर दिया है एंड अदरक को भी स्लाइसेस में कट कर दिया। एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें डाल देंगे sarso oil. जैसे ही ऑयल हीट हो जाए तो उसमें ऐड करेंगे हम लोग ज़ीरा और साथ ही साथ अदरक। उसके बाद हरी मिर्च और लाल मिर्च, वो दोनों ऐड करने के बाद फिर हम ऐड कर देंगे यहाँ पर प्याज, जो हमारे कटे हुए प्याज है ना स्लाइसेस, वो डाल देंगे और तीन चार बार उसे स्टर करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। आप कुछ देर हाई फ्लेम पे रख के फिर मीडियम फ्लेम पे करके इस तरीके से प्याज को चला देना है। उसके बाद फिर हम लोग उसी में ऐड कर देंगे टमाटर, ऐड कर देंगे। प्याज जब तक होता है हम लोग दाल को चेक कर लेंगे। तो मैंने मीडियम फ्लेम पे रख दिया था प्याज को और दाल के प्रेशर हटा के देखा तो दाल बिल्कुल परफेक्टली पक चुका था, दाल और साग दोनों। यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है टमाटर और इसे मीडियम फ्लेम पे रख के चलाएंगे। हल्का सा यहाँ पे salt ऐड कर देंगे ताकि प्याज और टमाटर जल्दी पक जाए। तो ये हमें पूरा इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन करके नहीं पकाना है, तीन चार मिनट ऐसे पकने देना है और बाकी के मसाले ऐड करने स्टार्ट कर देंगे। तो इस पॉइंट पे मैंने ऐड कर दिया है छोटे ही स्पून से एक स्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक स्पून हल्दी पाउडर, एक स्पून धनिया पाउडर और हाफ हाफ स्पून मैंने डाला गोल मिर्च पाउडर और ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है। salt हाफ स्पून डालेंगे, salt boil होने के टाइम भी डाला है तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और फिर हम लोग ऐड कर देंगे मैगी मसाला, अंदाज से मैंने पैकेट से ही अंदाज से डाल दिया था। पहले हम लोग थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि मसाला ज़्यादा सूखा ड्राई ना हो। और यहाँ पे मैं ऐड कर दे रही हूँ मैगी मसाला। तो मैगी मसाला से टेस्ट बहुत बढ़ जाता है, ऐसे ऑप्शनल है बट आप डालते हैं तो टेस्ट इन्हेंस होता है इससे। तो मैगी मसाला डाल दिया है, हल्का पानी भी डाल दिया था। तो यहाँ पे जो हमारे मसाले हैं ना वो पकेंगे थोड़ी देर, पाँच से सात मिनट के लिए, बिल्कुल ही लो फ्लेम पे। तो मैंने लो फ्लेम पे रख के और मसाले को ढक के पका लिया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से पक चुके हैं, अच्छे से बबल आ रहे हैं। तो मैंने मसाले को फिर से स्टर किया है और फिर लो फ्लेम पे रख के दो तीन मिनट तक इसी तरीके से चला दिया है। अब मसाले अच्छे से पक चुका है तो हम लोग यहाँ पे ऐड कर देंगे दाल जो हमने प्रेशर कुकर में बॉईल करके रखा था। तो यहाँ पे मैंने दाल और पालक को ऐड कर दिया है और मसाले में मिला लेंगे हम लोग। और यहाँ पे जो थिकनेस है ना वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। आप इसे रोटी में खाएंगे या फिर चावल में। रोटी में खाएंगे तो थोड़ा थिक रहने दें, चावल में खाना है तो थोड़ा सा पानी लगा सकते हैं। तो दाल अच्छे से मिक्स हो चुका है। दाल में हमने कोई भी मसाला रख के नहीं बॉईल किया था। अगर आप चाहे तो हल्दी मिर्चा रख के बॉईल कर सकते हैं, तो यहाँ पे मसाले में उसकी क्वांटिटी कम कर देंगे मसाले की। लेकिन मैंने सिर्फ दाल को नमक में बॉईल किया था और यहाँ पे मसाले ऐड कर दिए थे। तो ये हमारी दाल अच्छे से पक चुकी है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी लगा दिया था और मीडियम फ्लेम पे रख के एक उबाल आने देंगे। जब एक उबाल आ जाए तो धनिया पत्ती थोड़ा सा डाल देंगे हम लोग, इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो धनिया पत्ती डाल के मीडियम फ्लेम पे रख के दो मिनट के लिए मैंने और पकाया था और उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर दिया। तो हमारी पालक दाल रेडी है। इसे आप रोटी के साथ, पूरी पराठा या फिर चावल के साथ, तो सिर्फ चावल और दाल बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में, साथ में हरी मिर्च और प्याज। तो मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया था। अब इसे हम लोग सर्व कर लेते हैं। तो मैंने एक प्याले में इसे सर्व कर लिया है। अगर ये दाल आपके खा के बच जाती है तो आप इसको सिर्फ आटे में रख के भी सान सकते हैं और उसकी पूरी कचौड़ी बना सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनता है। अगर खाने के बाद कुछ क्वांटिटी बच जाता है तो, तो आप ऐसा इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना सिर्फ आप रोटी और चावल के साथ भी खाइए। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल में निकाल लिया था, ऊपर से दाल रखने के बाद धनिया पत्ती से garnish कर दिया था और थोड़ा सा मैंने जिस तरीके से हम लोग खाते हैं तो वैसा मतलब किया था सर्विंग के लिए। तो मैंने एक प्लेट में थोड़ा सा चावल निकाल लिया था, चावल के ऊपर मैं दाल डाल दिया था और हरी मिर्च आप चाहे तो मूली प्याज जो भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने चावल लेके उसके ऊपर दाल ऐड किया और फिर हरी मिर्च डाल दिया और कटी हुई प्याज। तो ऐसे खाने में बहुत ही, जब गरम गरम हो तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो एक बार इस तरीके से खा के देखेंगे।
तो मैंने भी फ़र्स्ट टाइम ही इस तरीके से निकाला था, क्योंकि हम लोग साइड में थोड़ा बहुत अपने से लेके साइड वाइज से खाते हैं, बट इस तरीके से राजमा चावल हो या फिर सिर्फ दाल और चावल हो तो इस तरीके से बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। यहाँ पे रख दिया मैंने खड़ी मिर्च और ऊपर से डाल दिया है प्याज। तो छोले चावल हो, राजमा चावल हो या दाल चावल हो, इस तरीके से खाने में बहुत अच्छा लगता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching my videos.